टीम इंडिया bangladesh से पाँच रनों से हार गई है। रोहित की ताबड़तोड़ पारी भी इंडिया को जीत नहीं दिला सकी। अगर आप क्रिकेट के फैन हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। इंडिया और bangladesh का खेला गया दूसरा ओडीआई मैच, जिसमें bangladesh टीम ने पहले टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। bangladesh के छह विकेट बहुत जल्दी गिर गए थे, लेकिन मेहंदी हसन और महमूदुल्लाह की ताबड़तोड़ बैटिंग ने टीम bangladesh को एक सम्मानजनक स्कोर पहुंचा दिया, जिसमें से मेहंदी हसन का शतक भी आया और महमूदुल्लाह का सतहत्तर रन की पारी आई, जिसमें से सात चौके शामिल थे और मेहंदी हसन ने आठ चौके और चार छक्के लगाए। इंडिया की तरफ से उमरान मलिक और सिराज को दो विकेट और वाशिंगटन सुंदर को तीन विकेट मिले। स्टार्टिंग में टीम इंडिया की बॉलिंग बहुत ही खतरनाक रही, जिसमें से उमरान मलिक की घातक गेंदबाजी रही, बट अंत में मेहंदी हसन और महमूदुल्लाह ने जमकर सबकी पिटाई की। रोहित के चोट लगने के कारण रोहित ओपनिंग करने नहीं आए। ओपनिंग विराट कोहली और शिखर धवन ने की, बट दोनों ही बल्लेबाज कुछ खास कर न सके और जल्दी पवेलियन लौट गए। तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए श्रेयस अय्यर। उन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की, बट वो भी बयासी रन बनाकर आउट हो गए। श्रेयस अय्यर के साथ छप्पन रन की पारी अक्षर पटेल ने खेली। अक्षर पटेल और श्रेयस अय्यर की पारी को देखकर लग रहा था कि टीम इंडिया मैच जीत जाएगी, बट वो भी पवेलियन लौट गए। उसके बाद कप्तान आए रोहित शर्मा। चोट के कारण फिर भी बैटिंग करने आए। उन्होंने एक ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की, जिसमें से तीन चौके और पांच छक्के लगाए। आखिरी ओवर में बीस रन बनाने थे, जिसमें से उन्होंने चौदह रन ही बना सके और टीम इंडिया को जीत नहीं दिला सके। इस तरह टीम इंडिया हार गई। bangladesh ने दो जीरो की बढ़त बना ली और सीरीज को अपने नाम किया। ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक किए और नीचे फेसबुक का लिंक दिया हुआ है उसको फॉलो करें वहां जाके।